यूपी के सहारनपूर में जुम्बे की नवाज के बाद हुई पत्थर बाजी में पुलिस ने 64 उपद्रियों को गिरफतार किया है आपको बदाते कि उनकी गिरफतारी के बाद हवालाद में उपद्रियों पर पुलिस ने डंडे बरसाएं इस पर सपाध धच अखलेश यादो का रियक्शन भी सामने आया अखलेश ने शोसल मीडिया पर लिखा कि उठाने चाहिए ऐसे हवालाद पर सवालाद नहीं तो इंसाफ खो देगा अपना इकबाल इसके साथ ही अखलेश यादो ने हवालाद की फोटो शेयर कर यूपी के कानून विवस्था पर सवाल उठाया है उन्होंने लिखाए कि यूपी हिरासत में मौतो के मामले में नमबर वन है यूपी मानो अधिकार का हनन करने में भी अववल है यही नहीं यूपी दलिद उ